हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सीलेंट यूट्यूब चैनल पे। साथियों आज यहाँ पर बात करने वाले आईसीएफ की तरफ से आई एक वैकेंसी के बारे में। ये एक परमानेंट जॉब के अंतर्गत वैकेंसी निकाले गए, जो कि आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करना चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हम इस समय है आरसीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया। जैसे ही आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया आज की डेट में जारी किया गया, जिसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये जो निकल कर आई वैकेंसी परमानेंट जॉब के अंतर्गत निकल कर आई, बहुत सारे छात्रों का कहना होता है कि सर आप जो वैकेंसी बता रहे हैं ये जॉब है या अप्रेंटिस है, तो इसलिए मैं आपको पहले ही जानकारी दे देता हूँ। ये जो वैकेंसी निकल के आ रही परमानेंट जॉब के अंतर्गत निकाली गई, जिसमें यहाँ पर पहला पोस्ट जो यहाँ पर रखा गया आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑपरेटर केमिकल ट्रेनिंग, जो कि ट्रेनिंग will be, जो कि जो यहाँ पर वैकेंसी निकल के आ रही ऑपरेटर के पद पर, जो कि केमिकल के ट्रेनिंग के अंतर्गत निकाले गए। जिसमें यदि पोस्ट की बात करें तो टोटल 133 पोस्ट है, जिसमें यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग है। जैसे कि जनरल के लिए बात करें तो 40 है, एससी के लिए बात करें तो 15 है, उसके बाद यहाँ पर एसटी की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है 16 और ओबीसी एनसीएल के लिए यहाँ पर बावन देखने को मिल जाती है। ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर आपको 10 देखने को मिल जाती है और पीडब्ल्यूबीडी के लिए 5 देखने को मिल जाते हैं। यदि क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आप आईटीआई डिग्री डिप्लोमा वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और जो आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए वो एनसीबीटी से कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और जो यहाँ पर उम्र रखा गया साथियों, जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन और यहाँ पर जो एक्सपीरियंस साथ साथ मांगा गया उसकी जो डेट यहाँ पर रखी गई उम्र की एक तीन दो हज़ार बाईस से आपका उम्र काउंट किया जाएगा। यदि बात करें कितने उम्र के लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो जैसे आप नोटिफिकेशन को यहाँ पर आगे बढ़ाएंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें साथियों एज के बारे में जो बताया गया है यहाँ पर साफ साफ लिखा गया कि आपकी जो उम्र होनी चाहिए उनतीस वर्ष होनी चाहिए, मतलब कि आपका उम्र जो होना चाहिए उनतीस वर्ष तक होनी चाहिए, इससे आपका नीचे नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर अलग अलग के जैसे कि छूट आपको दिया जाता है, एस सी वालों के लिए पाँच वर्ष की छूट दी जाती है और ओबीसी के लिए तीन वर्ष की छूट दी जाती है, तो आप अपने उम्र के अनुसार यहाँ पर निकाल लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि जो आपका परसेंटेज होना चाहिए, जैसे कि आप दसवीं में फॉर्म को अप्लाई करें, दसवीं पास से या आईटीआई पास से अप्लाई करें या ग्रेजुएट हैं उससे आप अप्लाई करें, तो आपका जो यहाँ पर परसेंटेज होना चाहिए पचपन परसेंट होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और हर एक में आपको क्वालिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं। इसमें दसवीं के छात्र भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जो छात्र आईटीआई के हैं वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जो छात्र डिग्री डिप्लोमा धारा के वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये एक लिमिटेड के अंतर्गत वैकेंसी निकाली गई है। इसमें और भी बहुत सारे क्वालिफिकेशन रखी गई, तो आप क्वालिफिकेशन देख लीजिएगा, मुझे नहीं लगता है कि कोई भी क्वालिफिकेशन इसमें छोड़ा गया होगा। दूसरा जो पोस्ट यहाँ पर जारी किया गया उसमें आप आपको जूनियर फॉरमैन के पद पर देखने को मिल जाते हैं, जो कि ग्रेड सेकेंड के अंतर्गत वैकेंसी निकाली गई और इसमें आपको 18 से बयालीस हज़ार तक पेमेंट देने की बात कही गई है। इसमें आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ेगी। यदि आपके पास है अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट है तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कि जितने भी छात्र आईटीआई करके अप्रेंटिसशिप किए हैं वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो आपका एज काउंट किया जाएगा एक तीन दो हज़ार बाईस, बाकी सेम इसमें रखा गया, आपकी उम्र ऊपर जो मैंने आपको बताया उसी के अनुसार इसमें काउंट किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर बात करें फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, तो फॉर्म भरने की भी तरीका बताया गया है, जो कि आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको पहले ही जानकारी दे दिया है। यदि साथियों यहाँ पर बात करें कब से कब तक आपका फॉर्म भरा जाएगा, तो फॉर्म भरने से पहले आप जान लीजिए इसमें आपका एग्जाम भी कराया जाएगा, जो कि ऑनलाइन टेस्ट कराया जाएगा। और ये जो फॉर्म भरा जाएगा चौदह तीन दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और अट्ठाईस तीन दो हज़ार बाईस तक से आपका फॉर्म भरना ये बंद हो जाएगा। तो जो भी छात्र फॉर्म को भरना चाहते हैं उनके लिए सुनहरा मौका है। बाकी आपको कोई भी अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा।